कटनी के स्लीमनाबाद में नर्मदा घाटी परियोजना की टनल धंस गई। यह हादसा बरगी के दाएँ तट पर नहर के लिए बनाई जा रही अंडरग्राउंड टनल के निर्माण के दौरान शनिवार रात हुआ। हादसे में नौ मजदूर दब गए। इनमें से छह को सुरक्षित निकाल लिया गया है। बाकी दो मजदूरों के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। मौके पर रात को ही बहरोई बंद के विधायक प्रणय प्रभात पांडे समेत अफसर पहुँच गए थे। कलेक्टर प्रियंक मिश्रा ने बताया कि कटनी से एनडीआरएफ की टीम मौके पर पहुँच गई। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान खुद रेस्क्यू ऑपरेशन की मॉनिटरिंग कर रहे हैं। कलेक्टर ने बताया कि घटनास्थल पर एडवांस लाइफ सपोर्ट एंबुलेंस भी लगाई गई है। तस्वीरों में आप देख रहे हैं, घायलों को तत्काल अस्पताल पहुँचाने के लिए जबलपुर मेडिकल अस्पताल और कटनी जिला अस्पताल तक के लिए ग्रीन कॉरिडोर भी बना दिया गया है, जिससे मजदूरों को निकालकर जल्द ही अस्पताल पहुंचाया जा सके। तो लगातार यहाँ पर रेस्क्यू ऑपरेशन जो है वो चल रहा है। हालाँकि ये भी आपको जानकारी दे दें कि छह मजदूरों को फिलहाल निकाल लिया गया है और ये आप तस्वीरें देखिए, ये तस्वीरों के जरिए आप समझने की कोशिश भी करिए कि किस तरीके से यहाँ पर रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा है। छह मजदूरों को बचा लिया गया है, छह मजदूर सुरक्षित हैं, उनको किसी तरीके की परेशानी यहाँ पर नहीं हुई है। उनके यहाँ पर परेशानी के लिए जो हर तरीके के यहाँ पर जो इंतजाम थे, क्योंकि जो परेशानी हुई उस तरीके के यहाँ पर इंतजाम जो है वो कर लिए गए हैं, उनको बचाने का हर तरीके का प्रयास जो है वो किया गया। एनडीआरएफ की जो टीमें हैं वो यहाँ पर तैनात हैं। इसके अलावा मुख्यमंत्री खुद मॉनिटरिंग कर रहे हैं, यहाँ पर संपर्क साधने की कोशिश जो है वो की जा रही है। हादसे में चूंकि ये हादसा जब हुआ उस दौरान यहाँ पर नौ मजदूर काम कर रहे थे और नौ मजदूर यहाँ पर फंस गए थे। इसके अलावा आपको ये जानकारी दें, चूंकि नौ मजदूर यहाँ पर फंसे थे और साथ ही साथ यहां पर जब मजदूर फंसे तो पांच मजदूरों को तो बचाया गया और एक मजदूर को सुबह के समय में बाहर सुरक्षित निकाला गया और तीन मजदूर चूंकि अभी भी यहां पर फंसे हुए हैं, उनमें से एक संपर्क एक से संपर्क हो रहा है, बाकी दो से अभी संपर्क नहीं हो पा रहा है, उनकी मूवमेंट का पता नहीं लग पाया लग, लगाया जा सका है, लेकिन लगातार संपर्क साधने की उनसे कोशिश की जा रही है। और साथ ही साथ ये भी आपको जानकारी दें, चूंकि जो एक मजदूर को निकाला गया है उसको अस्पताल में भर्ती भी करा दिया गया है। ग्रीन कॉरिडोर बनाया गया है ताकि जो मजदूर निकाले गए हैं उनको सुरक्षित और समय पर अस्पताल में भर्ती किया जा सके। तो टनल में फंसे छठे मजदूर को बाहर निकाल लिया गया है। इलाज के लिए मजदूर को अस्पताल भी भेज दिया गया है, जिला अस्पताल उसको भर्ती करा दिया गया है। हादसे के वक्त आपको बता दें कि नौ मजदूर यहां पर काम कर रहे थे, जैसा कि आपको बताया, और तीन मजदूरों का अभी रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। तो लगातार यहां पर बचाव कार्य जारी है और साथ ही यहां पर हर तरीके की मदद पहुंचाने की कोशिश भी की जा रही है। एक से संपर्क साधने की कोशिश, चूंकि सुबह हमारे संवाददाता ने ये अपडेट दिया था कि दो मजदूरों से संपर्क हो रहा है, जब चार मजदूर यहां पर फंसे हुए थे।
दो से संपर्क हो पा रहा था, लेकिन उनमें से एक को बाहर निकाला गया सुरक्षित। तीन में से अब एक से संपर्क हो पा रहा है, दो से संपर्क अभी नहीं हो पा रहा है, दो की मूवमेंट का पता नहीं लगा है, लेकिन उनसे भी संपर्क साधने की कोशिश की जा रही है। लेकिन उम्मीद यही की जा रही है कि तीनों को सुरक्षित बाहर निकाला जा सके। एनडीआरएफ की जो टीमें हैं वो मौके पर मौजूद हैं और उनको सुरक्षित निकालने के लिए हर संभव प्रयास यहां पर किए जा रहे हैं। हादसे के वक्त नौ मजदूर यहां पर काम कर रहे थे। कंक्रीट का एक हिस्सा इनके ऊपर आकर गिरा और ये भीषण हादसा हो गया।